हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव आपका pregnancy tips and advice channel पर स्वागत करती हूँ। डिलीवरी का समय जैसे जैसे पास आना शुरू होता है वैसे वैसे महिलाएं बेफिक्र सी होने लगती हैं, क्योंकि pregnancy का काफ़ी लंबा समय उन्होंने काट लिया होता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि pregnancy के आठवें महीने में आपको किन खास बातों का ख्याल रखना चाहिए ताकि आपको डिलीवरी में तकलीफ़ ना आए और जिस मुश्किल से आपने अपनी pregnancy के शुरुआती समय को निकाला है वो मुश्किल फिर से ना हो जाए या फिर प्री मैच्योर डिलीवरी ना हो जाए। तो आप मेरे इस वीडियो को क्या करें, पूरा ज़रूर देखें। pregnancy से रिलेटेड और भी वीडियोस के लिए आप हमारे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। प्रेगनेंसी का आठवां महीना शुरू होते ही आपके खुशी और चिंता दोनों की ही बात होती है। खुशी इस बात की कि बस एक महीना ही रह गया है और आपका बेबी आपके हाथों में होगा, आप उसे गोद में ले सकती हैं, आप उसे खिला पाएंगी। वहीं चिंता इस बात की कि आप आठवें महीने में कोई भी ऐसा काम ना कर दें कि आपकी प्री मैच्योर डिलीवरी हो जाए और रंग में भंग पड़ जाए। तो चलिए अब बात करते हैं कि आपको किन बातों का खास ख्याल रखना है। तो सबसे पहले तो आपको किसी भी ऐसे एरिया में नहीं जाना है जहाँ बहुत ज़्यादा लाउड म्यूज़िक बजता हो या फिर बहुत ज़्यादा शोर होता हो। उम्मीद है कि आप ये तो जानती ही होंगी कि pregnancy के छठवें महीने के बाद से आपका शिशु आपकी सारी बातें सुन सकता है, इवन वो बाहर का सारा शोर जो होता है उसको सुन सकता है, उस पर रिएक्ट कर सकता है। तो ऐसे में आपको इस बात का खास ख्याल रखना है कि आप ज़्यादा शोर शराबे वाली जगह पर ना जाएं, क्योंकि इससे क्या होगा, आपका जो बेबी होगा वो पैनिक कर सकता है, जिससे कि कहीं ऐसा ना हो कि बच्चा अपनी गर्दन में नाल फंसा ले और उसको कोई तकलीफ़ हो जाए। इसके अलावा ज़्यादा तेज़ म्यूजिक सुनने से उसकी सुनने की क्षमता पर भी असर पड़ता है। तो आपको इस बात का खास ख्याल रखना होगा कि आपको किसी भी हालत में pregnancy के आठवें महीने में शोर भरी जगह पर नहीं जाना है। दूसरा, आपको पेट के बल पर भी नहीं लेटना है, ना कि पेट के बल पर कोई काम करना है। pregnancy के आठवें महीने में आपको ऐसा कोई भी काम नहीं करना है जिससे कि आपके पेट पर दबाव पड़े, जैसे कि बैठ कर पोछा लगाना, झाड़ू लगाना या फिर बैठकर कपड़े धोना। कहीं ऐसा ना हो कि आप कोई भी ऐसा काम कर रही हैं जिससे कि आपके पेट पर दबाव पड़ रहा है और आपको पेट में दर्द होना शुरू हो जाए और ये नॉर्मल सा दर्द लेबर पेन में कन्वर्ट हो जाए और आपको तुरंत हॉस्पिटल भागना पड़े या फिर आपकी प्री मैच्योर डिलीवरी हो जाए। तीसरा, आपको pregnancy के आठवें महीने में किसी भी प्रकार की ट्रैवलिंग नहीं करनी है, चाहे वो कार से हो, बस से हो या फिर प्लेन से हो, क्योंकि इन तीनों ही केसेस में आपको रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर आपको ट्रैवलिंग करनी है तो आप छठवें महीने से पहले ही कर लें, इसके बाद आप अपनी ट्रैवलिंग को अवॉइड करें।
क्योंकि pregnancy में कार या फिर प्लेन में ट्रैवल करने से आपकी पीठ पर तो दबाव पड़ता ही है, इससे आपके पीठ में दर्द होगा, इसके अलावा आपको झटके भी लगेंगे, चाहे वो टेक ऑफ हो या फिर लैंडिंग हो या फिर रोड के गड्ढे हों, तो इससे भी आपकी प्रीमैच्योर डिलीवरी हो सकती है, जो कि एक समस्या बन सकती है। चौथा, आपको अपने आराम करने के तरीके पर भी ध्यान देना होगा। कहीं भी बैठें तो पीछे तकिया लगा लें, एकदम से झटके से ना तो बैठें, ना उठें, ना लेटें, ना खड़े हों, ये वो मतलब कुछ भी है आपको एकदम से झटके से नहीं करना है। और जब भी लेटना है तो लेफ़्ट हैंड साइड पर ही लेटना है, क्योंकि झटका लगने से आपके बेबी की पोजीशन में चेंजेस आ सकते हैं, जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा बाईं तरफ लेटने से आपके शिशु को भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन मिलेगी, उसका जो ब्लड का सर्कुलेशन होता है वो अच्छा रहेगा। और हाँ, सोते वक्त आप क्या करें, पैरों के बीच में तकिया ज़रूर लगा लें ताकि आपकी गर्भाशय पर दबाव ना पड़े। पांचवा, आपको एक्सरसाइज और योगा को अवॉइड करना पड़ेगा। हो सकता है आप पहले योगा, एक्सरसाइज वगैरह कर रही हो, लेकिन आपको इस बात का खास ख्याल रखना होगा, क्योंकि हो सकता है योगा और एक्सरसाइज करते वक्त आपकी कोई नस खिंच जाए, जिसकी वजह से आपको या फिर आपके बेबी को किसी को भी प्रॉब्लम हो, तो आपको इसका भी खास ख्याल रखना होगा। और अगर आप इन बातों का खास ख्याल रखेंगी तो आप अपनी pregnancy के आठवें महीने का सफ़र भी जल्दी ही निकाल लेंगी और आप pregnancy के आखिरी पड़ाव में पहुंच जाएंगी। उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अब अगर आपके पास कोई सवाल है तो comment बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके सभी कमेंट्स का रिप्लाई कर सकें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।